असलाम वेक्म आवर्यवान कैसे हैं आप I hope के ठीक ठाक होंगे विडियो के टाइटल से और इस क्लिप से अंता सा लगा लिया होगा आपने के ये नने मुने जाहरीन आज उम्रे के लिए जा रहे हैं ये बर्डे सर्प्राइज का पार्ट टू था पहले पार्ट में आपने इ बच्चों का मस्जिद नबदी में और खाना काबा में दाखला मंगू था और बड़े बी जिनकों के वेक्सिनेशन नहीं थी वो नहीं जा सकते थे अब इनोंने उम्रा एक एप के थू कर दिया है अगर आप पास वह एप है तो आप उम्रा उस पर बुक कर के जा सकते हैं अपने एक अलौट टाइम के अंदर अब ऐसे नहीं है कि जैसे हर वकत पना किसी वकत जा के उम्रा कर सकता था यह किसी वकत जा के रैजल जन्ना पे अब ऐसा नहीं है तो घर से निकले और जूइल निकलते निकलते लेट हो गए और यहां पर पहुंच गए हैं इस अदा करेंगे उम्रा नियत के बहुत बड़ी मस्जिद है माशाला और पहले यहां पर बिल्कुल रश नहीं था और अब इतना रश है कि महरान होगे कि पिछले साल से को उम्रा बन था उम्रा तो अब खुला है तो हम बिल्कुल खाली-खाली यह हुआ कर था सारा कुछ तो जब से हम आए हैं यह बचों के साथ मेरा और मेरे हजबन का अब इकठा हम चारों का यह पहला हुम्रा है तो बड़ा ही स्पेशल है उपर से रमजान है उपर से बेटे का बर्दे है तो ऐसा गिफ्ट और क्या हो सकता है तो पहले अशा था कि हम उम्रा करते तो हम होटेल चोड़ते, मैं उनके पास बैठती, तो हजबन उम्रा कर आते, फिर वो इनके पास बैठते, तो मैं उम्रा कर कर आती, तो हम चारों का इकठा ही है, पहला उम्रा है और बहुत ही स्पेशल है, अब नवाफद अदा करके निगल पड़े हैं रास्ते में, साड़े पांच कंटे आपकी आँखें खिड़की से भटी नहीं है, साओधी रभ हो और कैमल नहीं हो, ऐसा तो नहीं हो सकता, रास्ते में कैमल अक्सर नजर आते हैं, और इस तरह करते हुए रास्ते में बच्चे सूगे दो घंडे के लिए, और फिर हम शाम को मगरिब के तक्रीबन टाइम हम प में सर में दर्द हो जाती है, और इस उजल वो शुरू थी बिल्कुल जोरों पर थी तर्द, तो अब में दिल कर था कि रोजा खुले और मैं चाहे पीऊं किसी तरह से तो वो फिर सुपूना था मुझे, तो अभी बस से अफटाई तो हमने गाड़ी में कर ली खुचूरे म मतलब मगरिब होने वाली थी और हो गई थी बलके क्योंकि अफटारी कर ली थी हमने रब ये मकाटावार दूर से ही नजर आ रहा है बच्चे बहुत सूपर एकसाइटेट थे उनका तो बस बस नहीं चाल रहा था क्या करें, वो हम मुझे पूचा करते थे जब मैं और मेरे कमजोर सी है पेटी मेरी माशला बड़ी अक्टिव है वो भागा दोडी कर लेती है अब ये आ गए हैं एंटर हो गए है बड़ा अच्छा सा है नोने मैनेज किया हुआ है बिल्कुल पहाड़ नहीं है मक्का बिल्कुल पहाड़ी है सारा मक्का नोने बड़ा ही इसको मतलब क्या मैं कहूं बहुत अच्छा इसको नोने मैनेज किया है बड़ी मॉडर्ण तो बड़ा जीव लगता है कि दरम्यान मेरे लागा घर और एक मॉडर्ण टाइप की बिल्डिंग्स और बहुत अच्छी इनोने इसको मैनेज किया हुआ है सरूंगे हैं उपर से नीचे से रा इनोंने बहुत रच था बहुत एक्स्ट्रीम रच था लेकिन मेरे बड़ी हिम्मत से उम्रा किया है माशाला मैं सब के दौाइएं मैंने की है जिन लोगोंने मुझे का था नाम ले लेके उन सब की मैंने दौाइएं की है तो अभी यह देखें यह सही हो रही है और सही जो बेटा मेरा कभी ठख जाता तो उसको बाबा नाम आउठा लेती है लेकिन मेरे हाल उम्रा बहुत प्यारे से ने दा किया है जहान वाफिल अदा किया है जहां दौाइएं मंगी है अल्ला किबूर करें इंशाला आमीन इसके बाद पर हमारा होटेल था मक्काा टावर में ही इसका नहा है move and pick, हम अक्सर यहां आते हैं और यह होटल है, बड़ा खुबसूरत होटल है, असलाफ सुत्रा है और रश बहुत है यहां पर, कमरा मिलना बहुत मुश्किल है, आज कल रेट्स बहुत हाई हैं लेकिन बच्चों के वज़ा से यही मुनासिब है करीब होटल होता तो यह बाब अबतुल जिल से बाहर निकलते ही बिल्कुल सामने मका टावर है और यह उसके अंदर यह वाक्या है तो पार्टरून था फिर यह आगे एक लाउंज है और डानिंग अरिया है मैं बच्चे अब यहाँ पे चेंज करके तो खाना खा रहे हैं इन्टनल बैग काया था मैंने हजबन को काया मैं तो यह नी खाऊंगी बिल्कुल भी मुझे तो आपो यह च्छा सा खाना खिला हैं उसके बार चाय पीते हैं तो अभी वो चीज़ें खाना अग्रा लेने जब से मैं यहाई हूँ अलहम्दलिल्ला मदीना में मेरे हजबर ने हर बार कोशिश की है कि यही वाली मतलब रूम जो है ऐसा ही रूम लेंसे काबा भी हो तो एक्सपेंसिव होता है अच्छा खासा एक्सपेंसिव होता है लेकिन और जगाँ हैं बहुत जहां मंदा जितनी दुआएं मुझे आती है जितनी मुझे तो क्या सकती है या जिनिम जब सी अनो करती रहती ह antenधार को तो एकी नजब एस GOS कर दो खेंगा स्छो कुझ आता है मivia-Ill慢慢 पूरा मक्हा ही नज़ी बहुत खुबसुरूड फुतर बहुत याादगार उमरा रहा है हमारा पहला उमरा किकटे, बहुत मजाया, और मैं तो सोजी दू की दिए कर धालो, रास्थे के दही आपशी वारा है, और सारा रास्ता मएन शूंगी, लेकिन मैंने आपको कहा था ना कि ये इतना पुरिस्रारास्ता है, मदीना से मक्का का और मक्का से फिर मदीना का, कि मैं एक लम्हे को भी अपनी आँखे नहीं बन कर पाती हूं, बहुत इंज्वाइ करती हूं इस रास्ते को, आप ये वापस निकल रहे हैं, और हजबन को रा ये विल्डिंग्ज पारों के ओपर खड़ी कर ली है, और ये हमस्जिदे आइशा, जो के मक्का वालों का मकाव मिकात कह लें, यहां जो मक्का के लोग हैं, जो मक्का के आते हैं अम्र्य करने हो यहां पर नियत करते हैं और की, बढ़ी खुर्समत मस्जिद हैं, माशा जोग यहाँ आएं और एक लम्हा भी अपना जायाना करें और जितनी भी अपने लिए बरकते और नेकियां और रहमते सकते हैं और बस यह वापची का सफर है बड़ा ही हराम कुना है यहां पर जगह आती है रास्ते में जहां पर पत्थर इस तरह से पड़े हुए है जैसे प जो फिर हिला सकते हैं तो फिर जो मारी डॉबर भाई है उनोंने कहा है कि का जाता है कि इसी कौम पर यहां पर पत्थरों की बारिश का अजाब आया था अब अब लालम सही है यह अगलत है और यह जगह है जहां पर बहुत बंदर है और बड़ी हरानी की जगह है कि बहुत इक्साइटेड होके बड़े शौक के साथ ये स्टोरी सुन रहे थे और ये बड़ी हरानकुन बात है बहुत सादा बंदर है इतनी गर्मी में और लोग इन को रूपके पानी और खाने पीने की चीज़ें देते हैं तो ये उनके और करीब आ जाते हैं कहते कुछ नहीं है बस ये मदीना पहुंच गए है ये मदीना शेहर से थोड़ा सा बाहर निकल के कि इनिवस्टी है बहुत बड़ी मदीना की ये वो है नाम आपको देख्रेम बताऊंगी मैंने इस दफ़ा देखा नहीं मदीना का स्ट्रक्सर टोल्ली डिफरेंट है इर्दिक्रित पहार है दरमयान में प्लेन जगा है तो समझ में आता है जैसे प्याले की तरह किया कुछ है मामला मदीना शरीफ का इर्दिक्रित पहार है औरपनी दरमयान ओहद का पहार भी है वो भी इंशाहला आपको दिखाऊंगी बहुत खुबसूद पहार है उसमें इतनी इत्रेक्शन है कि म पहुँच गए, अफ्तारी से काफी पहले पहुँच गए थे और अफ्तारी का बंद बस किया हुआ था, ओफिस से आ गए थी, अफ्तारी तो मुझे टेंशन कोई नी थी, अब जाके मैंने बस थोड़ी का मरसी दी करनी थी, मैं बहुत ठग गए थी, मैं रात को भी नी सोई तो अभी मैं मस जाके थोड़ा साराम करने का प्लान है मेरा, तो हम आगे हैं सिटी में, यह रास्ते इतने इत्रैक्टिव हैं, यह वह जगें जहां से हजूर पाक गुजर के आए होंगे, मैं आगे चलके आपको हिजरा रोड दिखाती हूं, यह वह रोड है जहां पर यह पर हजूर पाक जब हिजर करके आए थे मक्का से मदीना की तरफ तो इस रास्ते से गुजरे थे, इसका नाम ही हिजरा रोड है, यहां पर यह रोड है, और यह एंट्री पॉइंट है, सिटी का, अब यह अपनी घर पहुच गे है, मेरे गर के बिलकुल जैसे घर से बाहर न प्रीज चैनल को सबस्वाइब कीजेगा, विडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजेगा, अपना बहुत ख्याल लग कीगा, अल्ला हाफिज